लेकिन इस बार का स्थापना दिवस एक ऐसे कालख़ड में आया है जब देश ही नहीं पूरी दुनिया एक मुश्किल वस्क्त से गुजर रही है पूरी मानव जात के सामने एक संकट प्यादा हुआ है चुनोतियों से भरा ये वातावरण देश की सेवा के लिए हमारे संसकार हमारे समरपन हमारी प्रतिवधता इन सब को ले करके और अधीक शसक्त हो करके प्रसस्त होने का मार्गताय करता है साथियों जनसंग से दीनों से ले करके भारतिय जनता पार्टी की स्थापना तक दो साउसद वाली पार्टी से ले कर तिन सो से जादा साउसदों के लिए मेले आशिरवाद तक पार्टी ने चार चार पीड़ी अनेक परिवार अपने आपको खपा चुके हैं त्याग तपस्या बनिदान के अधिश्ठान पर यह पार्टी खड़ी है परामविकाल से ही हमें जो मंत्र मिला संगठन का समर्पन का संगर्ष का सेवा का और इन सब को एकी धागे में परोया गया संसकार हमें स्रद्धे शामा प्रसाज मुखर जी पंडित दिंदाल उपाईज़ाई जी अटल विहारी वाजपाई जी बंडारी जी कुशाभाव ठाकरे जी जैसे अंगिनत महापुरुषों ने राष्ट प्रथम का आदर्श दिया है आज भी हमारे बीच में ऐसे ही अनेक महानुभाव है अनेक वरिष्ट महानुभाव है जिन्नों ने पांच पांच छे छे साथ साथ दसक इसी एक मंत्र को लेकर के जीया है और हमें जीने का सिखाया है आज उस आदर्श को आस्मान की उंचाई तक ले जाने का हम सबका दाईत्व बनता है साथ्यों कोरोना वैश्वीक महामारी से निपट निकलिए भारत के अब तक के प्रयासों ने दुनिया के सामने एक अलग ही उधान प्रस्तूत किया है भारत दुनिया के उन देशों में है जिसने कोरोना वाइरस की गंभीरता को समझा और समय रहते हैं इसके खिलाप एक व्यापक जंग शुरू की शुरूबात की है भारत ने एक के बाद एक अनेक निर्ने किये उन फैसलों को जमिन पर उतारने के लिए भरसक प्रयास किया सभी सरकारों को साथ लेकर के आगे बढ़ने के कोई कमी न रहे इसकी चिंता की और जैसा आप जानते हैं एक ऐसी बिमारी थी जिसका रूप रंग कुछ पता नहीं था इक कैसे आती हैं कहां जाती हैं किसके पास पहुंचती हैं कुछ पता नहीं था तब जो भी आवशक निर्ने करने के ज़रूत पड़ी एक्सपर्स की मदद से करते रहें एरपॉर्ड के पर विदेश्य से लोगों के आने वालों के थर्मल स्क्रिनिंग हो मेदेश्ट में फसे भारतियों को स्वधिस लाने की बात हो दुनिया के कई देशों से भारत में आने वाले हवाय यात यात को बंद करने का बड़ा कठीन निर्नए ओ मेडिकल इन्फासेक्चर को इस महामरी से निपटने के लिए तैयार करने के लिए प्रयांस हो हर स्तर पर भारत एक के बाद एक प्रोयक्टिव होकर के फैसले करता गया राज्य सरकारों के सहईयोग से इन फैसलों को गती भी मिली है भारत ने जितनी तेजी से काम किया है जितनी समगरता से काम किया है होलिस्टिक एप्रोच के साथ काम किया है आज उसकी प्रसंसा सिर्फ भारत में नहीं वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन डबलू एचो ने भी किये है तमाम देश एग जूट होकर कोरोनों का मुकामला करे इसके लिए सार्ग देशों की विशेश बैटक हो या जी ट्वेंटी देशों का विशेश सम्मेलन भारत ने इन सारे आयोजनों में बहुत महत्वपुर भूमिकानी भाई है इस दौरान दुनिया के अनेग देशों के राष्टा दक्षों से भारत लगाता और संपर्ग में है मेरी भी बात्चित होती रहती है सभी ने भारत के प्रयासों की सरहाना की है और हम जानते हैं भारत एक विकासिल देश है हमें पुरी तरह पता है कि हम गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने में व्यस्त है हमारी पूरी शक्ती की प्रात्मिक्ता वो ही है लेकिन ऐसे समय जब यह संकट आ गया तो एक जुड़ता के साथ राष्ट्रिय अंतराष्ट्रिय मंच पर हम निरंतर प्यास करते हुए आगे बढ़ रहे हैं साथियों हमारी यहां सास्त्रों में बहुत बातें ऐसी होती हैं जो हर पल बहुत काम आती है हमारी यहां कहा गया है समानो मंत्रह समीती समानी समानमन सह चित्तम एशाम यानि हमारे विचार, हमारे संकल्प और हमारे रदय एक जूट होने चाहिए यही एक जूटता यही संकल्प भारत को विजय स्री प्राप्त करने में मदद रूप होंगे वर्तमान परिष्थितियों में इस शक्ति का प्रभाव हम अपने चारों तरब देख रहे हैं चाहे वो एक दिन का जनता करफ्यू हो या लंबे समय का लॉकडाउन का समय या प्रत्य भारतिय तमाम उसके लिए उठा कर भी देश के साथ पुरी मजबूती से खड़ा है और वो खुद को भी बचाने के लिए काम कर रहा है देश को बचाने के लिए काम कर रहा है भारत जैसा इतना बड़ा देश 130 करोड लोकों का देश लॉकडाउन के समय भारत की जनता ने जिस तरह की मैचुरिटी दिखाई है गामभीर यह दिखाया है यह भूत पूर्व है हम भारत के कोटी-कोटी जनों का जितना नमन करें उतना कम है कोई कलपना नहीं कर सकता था कि इतने विशाल देश में लोग इस तरह अनुशासन और सेवा भाव का पालन करेंगे साथियों कल भी हमने देखा रात को नौ बजए हम सब ने अनुभो किया है 130 करोड देश वासियों की सामुहिक शक्ति के उस एक विराट रूप के हमने दर्सन किये अनुभूती किये हर वर्ग हर आयू के लोग अमीर हो गरीब हो पड़ा लिखा हो अनपड़ हो शेहर का हो गाउं का हो सब ही ने मिलकर एक जुड़ता की स्ताकत को उसका साख्षाटकार किया उसका बंदन किया कोरोना के खिलाब लड़ाई का अपना संकल्प और मजबूत किया और जो मूल भाव था अग मैं अकेला नहीं हूँ इस लड़ाई में मैं अकेला नहीं हूँ वेले घर में बैटा हूँ लेकिन पुरा देश लड़ रहा हैं इस चीज़ को कल लोगों ने एहसास फिर से एक बार किया है और यही तो लड़ने में नई ताकत देता है आपने खुद महसुस किया होगा गाव दिहाद से लेकर के बड़े शहरों तक असंख्य दियों ने प्रकाश ने कोरोना संकड के अंधिरे को उस हताश निराथा को दूर करने में एक एक नागरी का हुसला बुलंद करने में मदद किये हैं 130 करोड देश वास्यों की महाशक्ति का महाप्रयास और उससे जन्में महाप्रकाश ने देश वास्यों को लंबी लड़ाई के लिए तयार किया है और यह मैं समझदारी के साथ कहता हूँ यह लंबी लडाई है न ठकना है न हारना है लंबी लडाई के बावजुद भी जीतना है विजई होकर के निकलना है साथियों आज देश का लक्ष एक है मिशन एक है और संकल्प भी एक ही है कोरोना महामारी के खिलाप लडाई में विजई लडाई में जीत हमारे तो समस्कार है हमारे खून में हमारे रगों में है हमें तो ये की मंत्र सिखा गया है दल से बड़ा देश है और देश का मतलब है 130 करोड मेरे देश्वासी पूरी मानवजात के लिए भी 130 करोड देश्वासियों की जिंदिगी की रक्षा उनका कल्या मानवता की रक्षा का भी कारण बनता है और इसलिए देश के लिए इस कठीन घड़ी में भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं पर राष्ट सेवा और मानव सेवा का दायत्व और भी जादा बढ़ जाता है साथियों पार्टी के 40 वे स्थापना दिवस पर मैं आज आपको कुछ सुझाओं पर कार करने का आगर करना चाहता हूँ वैसे भारतिय जनता पार्टी ने हमारे राष्टिय अद्धिक जी नड़ा जी ने हमारी राष्टिय टीम ने जो एक खाका त्यार किया है मैं उसी को सिर्फ से दोहरा रहा हूँ लेकिन मैं अपने तरीके से अपने शब्दों में दोहरा रहा हूँ यह हम सब कार्टा के नाते मेरे लिए भी बंधन करता है और हम सब कार्टाओं ने पार्टी के इस आग्रह को जरूर पालन करना है इन सुजावों में अंतियोदय की भावना भी है और सेवा का अटल संकल्प भी है मैं आज इस विशेश परिस्तिती में इन मैंसे कुछ कार्यों पर थोड़ा अधिक बल लेने के लिए आपसे आग्रह करूंगा साथियों मैं आपसे प्रार्थ्रा करूंगा इसे एक तरह से आप मेरे पांच आग्रह मान सकते हैं पंच आग्रह इसमें पहला आग्रह है गरीबों को राशन के लिए अवीरत सेवा अभियान ऐसाने कुछ दिन करेंगे अवीरत सेवा अभियान जब से ये संकट सुरूवा है तब से भाजपा के लाखो कार करता है दिन राद गरीबों की मदद करने उन्हें राशन पहुंचाने के कारे में चूटे हैं आने वाले दिनों में आप सभी को इसे एक बड़े अभियान में बदलना है अपने खेत्रे में और भी जो छोटे मुटे सामाजिक संगठन काम करते हैं उनको भी एक धागे में पिरो करके सबको जरूरत मन को पहुंचे जरूरत मन को रहना जाए ये हमें सुनिश्चित करना है एक एक भाजब कारकरता ये पक्का कर लें कि हमारे आसपास एक भी गरीब भूका न रहे उसके पास परियाप्त भोजन हो साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि किसी की मदद के लिए जाते समय फेश कवर जरूर पहने और मैं ये भी बताता हूं कि ये कोई जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टर्नों के लिए निर्धारित हैं जो नर्सिस के लिए निर्धारित हैं जो परामेलितर स्टाप के लिए आवशक हैं वैसे मार्क्स पहनना ही जरूरी है ऐसा नहीं है हर घर में किसी भी साधरन कपड़े से हम तयार करें और फेस कवर रख सकते हैं और मैं तो मानता हूँ यह लगबग हमें आदत बनाने ही पड़ेगी इससे बचने के लिए हमारा फेस कवर हो तौलिया हो कुछ भी हो लेकि लगातार हो मेरा दूसरा आग्र है कि अपने साथ ही आप पांच सान अन्य लोगों के लिए अपने घर में फेस कवर बना करके उनको गिप्ट दे सकते हैं उनका वित्रण कर सकते हैं साथ्यों इस मुश्किल समय में समाज को सेमाए दे रहें सभी लोगों का आभार करना उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त करना उनको मनोबल बढ़ाना यह सिर्फ हमारा हिदाई तो हैसा नहीं है समाज को भी इस काम के लिए मोबिलाइज करना शाहिए मेरा तीसरा आग्रह है उसी संदर में के धन्यवाद अभियान चलाने के लिए पार्टी की तरफ से हमें एक मोटा मोटा खाका दिया गया है कि पांच अलग अलग वर्ग है और हर घर से इन पांचों लोगों के लिए अलग अलग धन्यवाद पत्रा लेना चाहिए और ये धन्यवाद पत्रा ले करके हमें साहमोई ग्रूप से उनके सामने देना चाहिए और वो भी पोलिंग बुथ में करना चाहिए पहला वर्ग है आपके इलाके में जो भी नर्सस और डॉक्टर हो दूसरा सफाई कर्मचारी तीसरा पुलिस कर्मी चोथा बैंक और पोस्ट अफिस में काम कर रहे लोग पांचवा आवशक का सेवाओं में जुटे हुए सभी सरकारी मुलाजीम हमें इन सभी का आभार व्यक्त करना है इसके लिए आप अपने अपने बुथ में और जब पार्टी के 40 वास्थापना दिन है तो इसको याद रखते हुए हर बुथ में चालिस गर इन पांच अलग-अलग प्रस्ताओं पर सिगनेचर करें पांच अलग-अलग सेट में धन्यबाद पत्र तयार हो और वो सारे धन्यबाद पत्र उसी पुलिंग में जो जो सम्मधित हो उन तक रूप-रूजाकर के दिया जाए साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में मदद करने के लिए एक और काम में आपसे आगरे पुर्वक करना चाहूँगा यह लंबी लड़ाई के लिए बहुत अनिवार यह है हम जितना सफलता पुर्वक इस काम को करेंगे हम आने वाले दिनों में संक्रमन की स्थिती में काबू पाप आएंगे और वो है भारत सरकार ने एक आरोग्य सेतु एप विक्षित किया गया है हमने इस आरोग्य सेतु एप को डाउनलोड करने के लिए मेरा चौता आग्रह है कि जादा से जादा लोगों को जानकारी दे और कम से कम चालिस लोगों के मोबाईल में यह एप आप इंस्टॉल करवाए ही और उसके अंदर उनकी जो जानकारी है वो डाल दी जाए तो आटोमेटिकली वैप से उनको बताये जाएगा कि अब आपको किस बिमारी की क्या स्थिती है आपको आगे की क्या सेवाओं की जरूत है आपको किस की मदर लेनी चाहिए आपको किन किन लोगों से बचके रहना चाहिए उनको पता चलेगा कि आपके पास यह सहज्जन कल आके गए थे वो संकट वाले हैं अगर उसके पास एप होगा तो उसके पता चलेगा और इसलिए संकट के स्थिती में हमें ये आरोग्य सेतु एप हरे एक यहां इंस्टॉल भी करवाना है और उनसे भरवाना भी है एक और काम है इतनी बड़ी लड़ाई है आर्थी के सीवा बहुत महत्वपुन होती है हमने देखा है कि जब देश युद्ध के मोर्चे पर होता है तो हमारी मांताय बैने गहने देते ते सोना दे देती है गरिब भी गरिब अपना पांच पैसा दस पैसा बचाया हो तो देने के लिए भार आ जाता है यह हमने हर यु युद्ध मानवता के खिलाब है ये युद्ध से जरा भी कम नहीं है युद्ध के समय देश के लिए देश के नागरीकों के लिए जिस प्रकार से हम दान की एक बहुत बड़ी परंपरा खड़ी कर देते हैं इस समय भी लाखों लोग पी-एम कैर्स फंड में दान कर रहे हैं लेकिन वो और बढ़ना चाहिए है और इसलिए मेरा पांचवा आगर है कि प्रतेग भाजबा कायरकरता को खुद भी खुद भी सहयोग करना है और बीजेपी के 40 सान निमित और 40 लोगों से भी पी-एम कैर में फंड सहयोग करने के लिए प्रेरित करना है साथियों हम तो चरैवेती-चरैवेती के मंत्र के लेकर के चले हुए लोग है हमने उस पर को जी करके देखा है आज पाबंदी के कारण चरैवेती-चरैवेती को हमने सीमित करना पड़ेगा अब इधर उधर जाने की जरूत नहीं है हमारे आंस पास दुख्यानों के बीच जाना उनके आंसू पहुंचना उनको मदद करना हाँ इस जरूर याद रखिए कि जब भी बाहर निकले तो फेस कवर तो होना ही चाहिए मैं तो कहता हूँ गर में भी होना चाहिए और साथ साथ एक मंत्र आज पूरी दुनिया के लिए एक ही मंत्र है सोशल डिस्टंसिंग और अनुशासन का पुरा पालन करना मुझे उमीद है कि भारतिय जनता पार्टी का प्रतेख कार करता स्वयम की सुरक्षा करते हुए अपने साथी देशवास्यों के भी सुरक्षित बनाएगा अपने परिवार को भी सुरक्षित करेगा और ये राष्ट भी हमारा परिवार है उनको भी सुरक्षित करेगा इसी एक भाव को लेकर के हमें चलना है देश को विजयी बनाना है और इसी विश्वास के साथ भारतिय जन्ता पार्टी के इस थापना दिवस पर हमें यहां तक पहुंचाने वाले लक्षावधी कारकरताओं को, लक्षावधी परिवारों को, उनकी त्याग तपश्या को आदर पुर्वक नमन करते हुए आईए, आपको भी मैं बहुत नवात करता हूँ करता हुए नहीं